नमस्ते दोस्तों, अंग्रेजी में प्रोलिफिक राइटर ऐसी एक फ्रेज उपयोग में लाई जाती है। इसका अर्थ होता है ऐसा साहित्यकार जिसने अपने जीवन में बहुत सारे साहित्य का निर्माण किया हो। ऐसे ही एक लेखक के बारे में आज हम बात करेंगे। उनका नाम था George Bernard Shaw. शॉ के करियर की शुरुआती दौर में उन्हें उतनी सफलता नहीं मिली, पर बाद में एक समय ऐसा आया जब शॉ की तुलना विलियम शेक्सपियर से होने लगी। George Bernard Shaw आयरिश थे। उनका जन्म आयरलैंड की राजधानी डबलिन में हुआ था। वैसे तो उनके घर की हालत कुछ खास नहीं थी और स्कूली शिक्षा के बारे में भी उन्होंने बड़े निगेटिव विचार व्यक्त किए थे। उनका कहना था कि मैंने स्कूल में जाकर कुछ नहीं पाया है। वे स्वयं अध्ययन पर ज़्यादा विश्वास किया करते थे। शॉ के माँ को संगीत में काफ़ी रुचि थी और वह संगीत की शिक्षक भी थी। इसके वजह से ही George Bernard Shaw ने संगीत में रुचि दिखाने की शुरुआत की। अपनी शिक्षा के बाद घर की हालत की वजह से उन्होंने एक क्लर्क की नौकरी भी की थी, जब वे कुछ 16 साल के थे। 20 साल के होते होते शॉ ने लंदन जाना ठीक समझा, पर वहाँ जाकर करे क्या, ये कुछ तय नहीं था। लेकिन पैसों की कमी तो हमेशा ही थी। शुरुआती दौर में उन्होंने उपन्यास लिखने शुरू कर दिए, पर उन्हें कोई प्रकाशक ही नहीं मिला। शॉ ने कुछ पांच उपन्यास लिख डाले, पर हर जगह उनके उपन्यास उपन्यास के स्क्रिप्ट रिजेक्ट होते रहे। तब उन्होंने पहले द स्टार इस पत्र में म्यूजिकल क्रिटिक के तौर पर और बाद में द सैटरडे रिव्यू इस समाचार पत्र में भी रिव्यू लिखने शुरू किए। वे आर्ट, म्यूजिक और थिएटर पर रिव्यू लिखा करते थे। शॉ का ये काम बड़ा सराहा गया। उसके बाद शॉ ने पॉलिटिक्स के और उनका रुझान गया। उन्होंने फेबियन सोसाइटी ज्वाइन कर लिया। ये एक सोशलिस्ट ग्रुप था। यह सोसाइटी इंग्लैंड में लेबर पार्टी से रिलेटेड थी। इसके बाद उन्होंने नाटक लिखने का सोचा। उनके प्लेज की खासियत यह है कि उन्होंने खुली आंखों से समाज का चित्रण अपने नाटकों में किया था। समाज की विभिन्न समस्याओं को लेकर उन्होंने नाटक लिखे, इसलिए शॉ के नाटकों को problem plays भी कहा जाता है। उनके साहित्य में सटायर और ह्यूमर ये दो बड़े महत्वपूर्ण पहलू दिखाई देते हैं। शॉ पर हेनरिक इब्सन का बड़ा प्रभाव था। इब्सन ने रियलिस्टिक ड्रामा की पहल की थी। शॉ ने इब्सन पर द क्वांटेंसेस ऑफ इब्सन इस नाम का एक निबंध भी लिखा था। इस निबंध में चर्चा की गई बातों को ध्यान में रखकर उन्होंने अपना पहला प्ले विडोर्स हाउसेस लिखा था। हालांकि इस नाटक को उतना सराहा नहीं गया।
शॉ के नाटकों का पहला volume plays pleasant and unpleasant इस नाम से प्रसिद्ध हुआ। इस खंड में कुछ मिला, कुल मिलाकर सात प्लेज है। इन्हीं नाटकों ने शॉ को एक नाटककार के तौर पर स्थापित कर दिया। उसके बाद उन्होंने कभी मुड़कर नहीं देखा। जहाँ तक उनके इस खंड के बारे में बात की जाए तो इस खंड में प्लेज प्लेजेंट इस भाग में चार प्लेज है। वो Arms and the Man, Candida, You Never Can Tell and the Man of Destiny, ये वो चार नाटक है। उसके बाद प्लेज अनप्लेजेंट में तीन प्लेज है। वो देखिए, विडोअर्स हाउसेस, द फिलैंडरर और तीसरा जो नाटक है उसका नाम है मिसेस वॉरेंस प्रोफेशन। अब हम शॉ के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण बातों को जान लेंगे। उनका आर्म्स एंड द मैन यह उनका पहला सबसे सक्सेसफुल प्ले माना जाता है। वैसे तो ये एक ह्यूमरस प्ले है और इसका थीम लव एंड वॉर से संबंधित है। शॉ के कुछ नोटेबल वर्क इस प्रकार से कहे जाएंगे। उनका Pygmalion ये जो नाटक था वो बड़ा ही बड़ा ही प्रसिद्ध नाटक है। इस नाटक पर एक फिल्म भी बनाई गई जिसका नाम माय फेयर लेडी ऐसा था। उसके बाद उनका एक नाटक है सेंट जॉन, ये उनकी ट्रेजेडी है, इसे भी बड़ा सराहा गया। उसके बाद Major Barbara, Man and Superman, Caesar and Cleopatra, इसे शेक्सपियर के एंटोनी एंड क्लियोपात्रा का काउंटर माना जाता है। उसके बाद डॉक्टर्स डिलेमा, एप्पल कार्ट, ये कुछ उनके प्रमुख नाटक है। 1918 से 20 के दरमियान उन्होंने बैक टू मेथुजिला इस नाटक का निर्माण किया था। इस नाटक की खासियत यह है कि इसका कार्यकाल गार्डन ऑफ ईडन की कहानी से शुरू होकर सन 31920 एडी तक का दिखाया गया है। इसे एपिक भी कहते हैं। इस एपिक में पांच इंटर रिलेटेड प्लेज है। उनका सेंट जॉन बहुत ही महत्वपूर्ण प्ले माना जाता है। इस नाटक के बाद ऐसा कहने जाने लगा था कि अब Nobel prize कमेटी भी शॉ को नज़रअंदाज नहीं कर सकती, और हुआ भी वैसा। शॉ को उनके साहित्य के योगदान के लिए 1925 में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। Pygmalion इस फिल्म के screen play writing के लिए शॉ को 1938 में Oscar award दिया गया। लंदन के विश्व प्रसिद्ध लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की स्थापना में, जिसकी स्थापना 1885 में हुई थी, फेबियन सोसाइटी के सदस्यों के साथ George Bernard Shaw का भी बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है। शॉ का अपने समय के और बाद में के भी नाटककारों पर बड़ा ही प्रभाव रहा है। इसे शॉवियन इन्फ्लुएंस भी कहते हैं। George Bernard Shaw ने अपने कार्यकाल में 60 से भी अधिक नाटक लिखे। उन्होंने जिंदगी भर विभिन्न क्षेत्रों में काम किया। कहा जाता है कि उम्र के चौरानवे साल जब वे गुजरे थे तब भी वो एक नाटक पर ही काम कर रहे थे।